मेरा नाम अपूर्व आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और आज मैं आया हूँ जेस्वी हुंडई और आप जानते हो किस लिए थमनेल आप देख चुके हो चलिए सस्पेंस नहीं रखते हैं गाड़ी सीधे आपको दिखाते हैं यह देखे ब्लैक ब्यूटी यह SX Option है पीछे से कित्ती ज्यादा खुबसूरत लग रही है और यह थोड़ा थोड़ा सा अगर बताओ मुझे जो लगता है ना बैक से कि थोड़ी सी मुझे अपनी ग्रैंड विटारा का थोड़ा सा देती है टच और यह जो लाइन साती है एन ऐसे नीचे ड्रॉप हो ज थोड़ा सा अगर आपको कहीं से भी लुक फील होता है तो डेफिनेटली मेरे को बताईएगा देखे बगल में मेरे पास एन लाइन भी खड़ी हुई है अब यह देख रहे हैं यह सब एक ही फैमली लग रही है स्ट्रेट लाइन जाती है फिर लास्ट में ड्रॉप होती है स्ट्रेट लाइन उधर से आती है और लास्ट में ड्रॉप होती है नहीं थी बात आज नहीं करेंगे लेकिन गाड़ी काफी जादा खुबसूरत है गाड़ी के डैमेंशन में कुछ भी चेंज़ेज नहीं हुए है सब कुछ बिलकुल एक्जाक्ली सेम रखा है 2610 mm का इसका लेंथ है और 50 लीटर का फ्यूल टैंक है और यह 1.5 लीटर मैनुवल है डीजल जो सबसे ज्यादा जिसको अगर चाहिए तो वह इसी डीजल इंजन पर जाता है काफी रिलाइबल डीजल इंजन है बहुत ही अच्छा यह दिता है 20 प्लस अगर आपको चाहिए इतनी बड़ होगे तो हर जगे आपको extra cost देनी पड़ेगी उन सबको आप calculate करिएगा कि आपकी अतनी रणिंग है की नहीं है नीचे देखें ब्लैक इंसलोर में कितने अच्छे लग रहे हैं अलोई वील्स में इसमें आपको बेंटलेटेड डिस ब्रेक मिल जाता है एंड जेके के टायर हैं इसमें एंटायर साइज एक बार में आपको बताना चाहता हूं मतर ढूंदना पड़ रहा है कि 215,6,17 अच्छा लग रहा है एंड आप देख सकते हैं ग्राउंड क्लियरंस भी विल्कुल सेम रखा गया है 190 mm कहीं से भी प्रॉब्लम नहीं है नीचे यहां पे silver कलर की य देख थे लेकिन हैं यह जैसे पीछ दिया गया है फिछ भी देख रहें में एक्स्ट्रा दिया गया है अब इसको डाग र्रे कह सकते हैं और अच्छा लग रहा है थोड़ा सा और बलकीरस いसको देरा है पीछह र स्क्रैचेश् भी अंदर कर दिया गया है तो अब ये गंदा भी नहीं होगा और scratches भी नहीं आएंगे तो आप बस उपर से clean रखें इसको और पीछे आपको parking sensors मिल जाता है बैक में ही खड़े है तो एक बार आपको boot space में दिखा देता हूँ 433-liter का boot space है बोस का पीछे subwoofer दिया हूँ i8 speaker system है पीछे आपको boot lamp मिल जाता है parcel tray मिल जाती है और ये पूरा flat bed मिलता है जिसकी वेचे समान रखना और निकालना काफी जादा easy होता है अंदर भी आपको 16-inch का spare wheel दिया है जो अच्छा लग रहा है tool kit अंदर ही पूरी दी हुई वाइपर washer high mount stop lamp and defogger piano black finish में इसका आपको sharpen antenna मिल जाता है spoiler भी काफी ज्यादा थोड़ा extent किया है तो थोड़ा और character add कर रहा है sportiness add कर रहा है गाड़ी में chrome में इसके सारे door handles मिल जाते हैं तो यह सब आप चीजे देख सकते हो और और बीम पर देखिए नई चीज 360-degree camera मिल जात से कोई भी आपको overtake कर रहा है कुछ भी कर रहा है तो आपको जरूर दिखाए देगा यहां पर आप देख सकते हैं एडायस का feature आगया यह साइट से कोई आपको overtake करेगा तो यह reflect करेगा तो आपकी नजर जरूर पड़ेगी इस पे काफी जादा सेफटी में आगे और automatic wipers इसमें नहीं आए रेंज सेंसिंग वाइपर नहीं आए अच्छा लग रहा है और फ्रंट चलिए सबसे attractive जो है वह इसकी फ्रंट इसका आप लोग वेट कर रहे थे यहां फुल आपको LED का पूरा काम मिलेगा काफी ज्यादा अच्छी लग रही है यह सब बिल्कुल LED में है और फ्रंट का गिरल काफी ज्यादा बॉल्ड कर दिया है आप देख सकते हैं डाक क्रोम का इस्तमाल किया गया है three sixty degree के लिए फ्रंट का कैमरे के इधर मिल जाता है दो और वीम पर है एक बैक में मिल जाता है और यहाँ पर आपको सैटर फिनिश में हुन्ड़ई का logo मिल जा रहा है जिसने भी design की है बहुत जादा सोचे किया है कोई fog lamp इसमें नहीं मिलते हैं यहां पर ventilated यहां पर जगे आपको मिल जाती है जो tires को ठंडा रखने के लिए काम आती है बहुत जरूरी चीज है यह गर्मियों में यहां पर आपको high भी मिलता है यहां आपको low भी मिलता है फुल LED reflectors light आपको मिल जाती है तो यह काफी ज़्यादा अच्छी लग रही है आप देख सकते हैं एक बार इसका look देखे आपको पहले वाले look से ज़्यादा आपको यह जरूर पसंद आएगा यहीं पर अगर हम इधर देख सकते हैं venue को अब आपको यह लगती है कि क्रेटा एक ही फैमिली की है तो पहले वाली अलग थोड़ी लगती थी फैमिली से तो यह सारी चीज़े अच्छी कर दी है यह देखे करक्टर लाइन से यहां पर दे दी गई है और बहुत ही ज़्यादा सूट कर रही है बहुत ज़्यादा इसको एक स्पोर्टिनस और एक बात करते हैं यहां पर आपको एक सिलवर पैनल मिलेगा अच्छा लग रहा है यहां पर रूट्रेल आपको सिलवर में मिल जाएगी पीछे अब इस सीट को आप 60-40 में स्प्लिट पहले भी होती थी अभी भी होती है यहां देखी फुल फ्लाइट यह हो जाती है एक्स्ट् कर सकते हो यहां पर आप गैपिंग देख रहे हैं तो थोड़ा और आप एक्स्ट्रा पीछे ले जा सकते हो इसको आइसो फिक्स का ऑप्शन दिया है थ्री पॉइंट सीट बेट्स मिल जाती है शिक्स एयर बैक्स अब स्टेंडर हो चुके हैं हुंड़ई में तो यह सब आ कोबायल रखने का स्पे ép मिल जाता है यहां पे आफको पॉकेड मिल जाती है एपने दोई मेन्स अक्याइँ लिए इंटीर्यीर का जो थीम रखा है अच्छा है है और यहां पर थोड़ा कौपर फिनिष इसका पाइपिंग कि इया है का कॉपर में स्टिचिचिः की गई है वाइट स्टिचिंग के साथ है लाइट ग्रे एंड बेज के साथ इसका कॉमिनेशन किया गया है दोर्स पे आपको ब्लैक का भी ट्रीट्मेंट मिल जाता है तो यहां पे सब हात लगाते हैं तो यह गंदी हो जाती है जगे तो इस लिए इस जगे को ब्रैक रखा है बाकि सब आपको थोड़ा सा लाइट टोन दिया गया है सॉफट अपर से कुशनिंग है बाकी नीचे अपना हाड प्लास्टिक ही दिया हुआ है यह देखे लाइट ग्रे है यह बेज है चलिए बार बैट के मैं आपको दिखा दिता हूं इत्ती स्पेस है फ्रंट की सीट मेरे हिसाब से अध्यस्टिबल है रेक्लाइन एंगल काफी ज़्यादा बढ़ गया है उसकी वज़े से आपको एड्रूम भी अच्छा मिल जाएगा नीरूम अच्छा मिल रहा है नीचे फूट रूम मेरे को बहुत अच्छा मिल रहा है अंडर थाइस सपोर्ट मेरी हाइट के लिए ब साथ से बचरह तो बहुत जादा तीन हेल्डी लोग पीछे नहीं बैठ सकते हैं एक हेल्डी और दो बैठ सकते हैं यह दो डो एल्दी और एक और सकता है यह इस तरह से आपको पीछा सब्सक्राइब चलिता अबिस्ट करना पढेगा चलिए यह देख लेते हैं आगे आगे तो वहां एसिस्टेंस मिलता है साइड में आपको ब्लाइंड इस्पोर्ट्स चेक करने के लिए एसिस्टेंस मिलता है साइड में अगर आप इंडिकेटर देते हो तो यहीं पर आप कैमरे का पूरा व्यू आ जाएगा और उससे काफी जादा हेलप आउट रहती है बाकी यहां पर आपको एक यह मैगनेट दिया गया यहां पर आपना कोई आइडल यहां से स्टिक कर सकते हो कोई छोटी मोटी चीजें हैं जो हलकी फुलकी वही स्टिक कर सकते हो मोबाइल मेरी मैं यहां पर सिल्वर की लाइनिक दीए तक अच्छी लग रही है तेल्ट रेक्सोपिक में स्टेरिंग मिल जाता है आपको और यह बेस से मिलता है तिल्ट अटेलिसकोपिक ले स्वीट मिल जाती है एक सारी चीजे बेस मॉडल में भी मिलती है और हम टॉप देख रहे हैं हमें देजल मैनुड सब्सक्राइओं हुए ऐसी दिरेंड देडा। हैुक्रेशिक यहुटन करेंट फлох सबस्क्राइब करेंगों सब्सक्राइब सेट अटी हुए आरे विलता है। दोनों सीट्स तेड्स दिलेटेप बीच में आपको एलेक्ट्रोनिक पार्किंग ब्रेक दिया हुआ है अटो होल्ड मिल जाता है दो कप होल्डर है कोई भी एर प्यूरिफायर इसमें नहीं आता है यहां पे आपको छोटी सी अंदर डीप स्पेस मिल जाती है सिक्स यहां से आप 360 डिग्री व्यू देख सकते हो यह आप देखे क्यामरा क्वालिटी बहुत जाद है अच्छी होती है आप सबको पता है किया लो चाहे हुंडाई लो तो उसमें आपको कॉबलम नहीं होने वाली ड्राइवर साइड देख लेते हैं क्या-क्या हमें मिल जाता है य यह पूरा आपको 10.2 इंच का स्क्रीन मिलता है अच्छा लग रहा है और पूरा डिजिटल यहां पर इंफोर्मेशन डिस्प्ले मिल जाती है टॉप में अलग आता है बेस में आपको वर्ना या वेन्यू जैसा आपको मिल जाता है जो इस ड्राइवर इंफोर्मेशन डिस् इसमें आपको मिल जाता है तो इस सारी चीजे अच्छी हो जाती है और यहां पर फिसकल बटन दिये हैं और उन्ड़ी में ही यहां पर टेस्ट भी आता है और कई गाडियों में भी आप यहां बीच में टेच मिलने लगा है जिसकी विज़े से लोगों को कुछ लोगों को क काफी इन कंविनियंस होती थी तो अब यह चार सारी चीजे काफी जादा अच्छी हो गई है अब टोटल फिसकल बटन दिये हैं सारे शॉटकर्स दिये हैं मैप नैविगेशन रेडियों मेडिया हजार्ड ट्रैक सीक फेवरेट सेट अप इधर से आप एक साइट का टेंप के ब्लिंक कर जाएगा वायलेस जब चार्जिंग स्टार्ट हो जाएगी यहां पर टाइप सी पोट दिया हुआ है यह जो यह जो पोट है ना यह जो सिस्टम है यह किया और हुंडई में बिल्कुल एक्जाक्ली सेम आता है तो वह आप बिल्कुल कर सकते हो यहां पर आप इवेंट मिल जाता है अंदर तो समान आप ठंडा रख सकते हो अल्मोस्ट एक लीटर के दो बॉटल्स तो आई जाएंगे तीन भी आ सकते हैं एक नया एरिया यह आपको यहां पर मिल जाता है अपना कुछ भी की रखने के लिए या वाले रखने के लिए या कोई चोटे फ अच्छे लग रहे हैं यह जो टेक्शर है ना यह बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है जो उपर बेज में आपको दिया हुआ है प्रीमियम क्वालिटी आपको मिल जाती है लेकिन सारा हाट प्लास्टिक ही अभी भी यूज हो रहा है इसमें यहां पे थोड़ा सा ब्लैक अच्छी लग रही है इसलवर की यहां पर लाइनिंग भी अच्छी लग रही है और यहां पर यहां पर आपको संच्छी रखने के लिए जगे मिल जाती है यहां से हम संगरूफ यहां पैनरॉमिक संगोफ खोल सकते हैं आप देख रहों पहले शेड अटेगा अच्छी लगती है इतना साइस तो पैनरोबिक संरूफ का हो नहीं चाहिए इतनी बड़ी ओपनिंग भी एक संरूफ की होनी चाहिए कई-कई गाडियों में इसी के राइवल्स में छोटा सा एक संरूफ दे दिया जाता है कि जस्ट फॉर फीचर की कहना कहने के लिए लेकिन यहां पर हुंड़ा ही ने ऐसा नहीं किया है यह प्रॉपर संरूफ यह पैनरोबिक संरूफ दे दिया है तो यह सब चीजे काफी ज्यादा अच्छी है उपर से बिल्कुल फ्लैट हो गया तो विजिबिल्टी आप भी बहुत ज्यादा अच्छी हो जाती है मैंने यह सीट हाइट के कोडिंग सेट कर दी है मोटराइजड हो गई है अब तो ड्राइवर सीट एंड मेरे को फ्रेंट के दोनों एंड्स दिखाई दे रहे हैं मेरे को कोई दिक्कत भी नहीं हो रही है मैं काफी इसली मैं इसको हैंडल कर सकता हूं और मैं आपको ऐसे बता रहा था यह अटके टेलेसकोपिक दोनों मिल जाता है बाकी इधर पूरा आपको औडियो कंट्रोल मिल जायेगा इस तरफ और यहां से आपका वाइपर वॉश्र कंट्रोल कर सकते हूं इस तरफ से अपना लाइट से इनिंडिकेटर आप कंट्रोल अब देखते हैं इसके ड्राइवर इ वीडियो अलकजार वाला व्रिफर कर लीजेगा तो उसमें आपको डेफिनेट्ली यह चीज दिखाई देगी यहां से में इसका मोड चेंज कर सकते हैं अब मोड नहीं अंदर मतलग कि आप स्क्रॉल कर सकते हो क्या क्या इंफोर्मेशन इसमें दी हुई है कि टीपीमेस जब गाड़ी चलेगी तभी काम करेगा बाकी यह डैस वाला है और इधर से हम देख लेते हैं एक बार रेडियो को देख लेते हैं यहां पर आपका नेविगेशन भी दिया हुआ है कि सारी चीजे इसमें दी हैं अच्छे से चलिए फ्रंट में चलके एक बार आपको लाइट्स चेक करा देता हूं और फिर डैशबोल भी खोल लेते हैं डैशबोल कहा रहा हूं हूँड भी खोल लेते हैं सबसे पहले बैक लाइट देख लीजे काफी ज्यादा खोब सुरत लग रही है और काफी ज्यादा प्रीमियम अब हो गई है पहले से मुझे काफी ज्यादा अच्छी लग रही है आप अपने व्यू जरूर बताएगा कमेंट सेक्शन में कि आप क्या सोचते हैं और यहां आप देख सकते हैं कि इसका फुल एलेडी हेड्लाम सेट अप यहां पर आपको फंट में इंडिकेटर्स हैं नीचे यहां पर लोबी में है उसके नीचे आपको हाई भी मिल जाती है अच्छी लग रही है फ्रंट से लुक देखिए काफी ज्यादा अच्छी है चलिए एक बार अंडर खुड में आपको दिखा जाता हूं कि क्या व्यू आ रहा है कि सुनने में आया है कि पहले से भारी हो चुका है और डफिनेटली गेट इंपीज हुआ है और यहां पर आप देख सकते हैं अपना पुराना 1.5 लीटर डीजल इंजन जो 114 पीएस की मैक्समुम पावर निकालता है और मेरी कहाल से 200 न्यूटर मीटर का टॉक निकालता है तो अच्छा लग रहा है अच्छे से क्लीन अप किया हुआ है कापी अच्छे से हर चीज लगाई हुई है बाकी स्टेंडर सेफटी फीचर इसमें सारे आ जाते हैं अच्छे सारी चीज़े अलड़ी भरी हुई है पूरा ब्लैक रूफ इसमें उपर आपको मिल जाता है उपर आपको पैनलोबिक संग्रूफ मिलता है तो मेरे को तो कहीं से फीचर वाइस में इसमें कहीं से भी कमी नहीं लग रही है और इसमें तीन इंजन आप्शन्स आप खालंक के सामने है जो 1.5 डीजल इंजन है असार राप में 160 PS की पावा निकालता है टर्बो इंजन नॉर्मल जो 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन आपकी 115 PS की पावा निकालता है 172 मेरी ख्याल से उसका टॉर्क ऐसे 145 के असपास का टॉर्क इसमें मिल जाता है तो काफी ज्यादा एक अच्छा पॉइंट हो जाता है और वह सबसे ज्य अच्छा निकाल के देता है और सबसे ज्यादा रिक्वार्मेंट हो डिजल इंजन के साथ जा सकते हो जो ट्रस्टेड है रिलाइबिल है इतने सालों से अगर आपके लिए माइलेज कोई कंसर्ण ही नहीं और आपको पावर चाहिए और पेट्रोल इंजन के साथ चाहिए फ्यूचर देखते हुए तो डेफिनेटली टर्बो आपके लिए ही बना हुआ है तो उसको आप चलाएं और आपको खुब मजा आएगा उसके साथ कलर आपके सामने एक ब्ल लाक मिल जाएगी ग्रे मिल जाएगा टाइटन ग्रे एंड वाइट कलर मिल जाएगा यह सारे आपके कलर ऑप्शन हो जाते हैं अगर हुंड़ी क्रेटा की में बात करूं तो डीजल आपकी 12,44,900 रुपे से शुरू होती है और जो टॉप मैनुवल में आपका जाता है वो 18 13,73,900 रुपीज तक जाता है सो फ्रेंट यह क्रेटा आपको न्यू वाली कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगो और आज के लिए स्पेशल थैंक्स में कैसा ना चाहता हूं जेस्वी हुंड़ी गोमती नगर को जुनों ने हमें बुलाया अर्ली मॉर्ण चीज नहीं है इसको बेचने की बहुत जादा एक कोशिश करनी पड़ती है नाम से अपने आप बिग जाती है क्रेटा इस तरह का यह ब्रैंड बन चुका है काफी रिलाइबल इसने अपने अपको एक इस्टैबलिश कर लिया है हुंड़ी लाइन अप में काफी अच्छे स सेल्स फिगर अगर मैं काऊं हुंड़ी के पॉंट अव्यू से लेकिन अब यह और भी ज्यादा बिखने वाली है फॉर शूर क्योंकि अब मुझे यह ज्यादा अच्छी लग लिए थोड़ा ऐसे वी करेक्टर इसमें ज्यादा अगया गाड़ी बोल्ड हो गई है और काफ यह नंबर वन पर बन जाएगी फॉर मैं इस बात को जरूर जानता हूं आप भी इस बात को जरूर एग्री करोगे अपने व्यू जरूर का शेर करिये नहीं तो अगर इसके अलावा भी कोई कोई कॉन सा इसमें लेना चाहिए वेरियंट तो डेपनेटली आप मेरे वाट्स के नाम से मेरे Instagram handle है बाकी इससे रिलेटेट कोई भी कोई एक ऐसे रिलेटेट कोई भी एंक्वायरी हो तो डेफिनेटली आप मेरे से बात करिए आपको जरूर एक solution मिलेगा अब बेस प्राइस के लिए भी अगर आप लगनू उसे कोई गाड़ी परचेस कर रहे हो तो उसक